Hindi भाषा के अंदर जिस तरह से मुहावरों का प्रयोग होता है, उसी तरह से लोकोक्तियों का प्रयोग भी होता रहता है। और आज का हमारा मुहावरा या लोकोक्ति है घर की मुर्गी दाल बराबर। यानी आज हम इस वीडियो के अंदर घर की मुर्गी दाल बराबर मुहावरे या लोकोक्ति के अर्थ और इसके वाक्य में प्रयोग के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि घर की मुर्गी दाल बराबर मुहावरे या लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है। यानी इस मुहावरे का अर्थ होता है घर में जो वस्तु है उसका महत्व नहीं होना। दोस्तों, आपने देखा होगा कि जब भी कोई व्यक्ति खाने के लिए किसी सब्जी को शहर से लाता है तो उसे बड़े चाव के साथ खाता है और उसे जरा भी फिजूल नहीं जाने देता, क्योंकि उस सब्जी को लाने में बहुत पैसे खर्च हुए थे। इस कारण से उस सब्जी का बहुत ही महत्व होता है। पर इसके ही विपरीत घर में मिलने वाली साधारण सी दाल को भी मानव जरा भी महत्व नहीं देता, उसे फिजूल भी जाने देता है, क्योंकि उस दाल को लाने में उसके पैसे जो नहीं लगी। इसी तरह से मांस खाने वाले लोग दुकानों से मुर्गी लाकर खाते हैं और जिसके कारण से उसका ही महत्व होता है, मगर वही मुर्गी अगर घर में हो तो मानव उसका महत्व न कर कर अनाप शनाप खाता है और फिजूल भी कर देता है। इस तरह से घर में दाल और मुर्गी समान हो जाती है। इस कारण से ही कहा जाता है कि घर की मुर्गी दाल बराबर। यानी घर की मुर्गी दाल बराबर का अर्थ है घर में जो वस्तु है उसका महत्व नहीं होना होता है, और जहाँ पर घर में जो वस्तु है उसका महत्व नहीं होने की बात होती है, वहीं इस मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किया जाता है। घर की मुर्गी दाल बराबर मुहावरे या लोकोक्ति का वाक्य में प्रयोग। पहला वाक्य में प्रयोग, महेश ज्ञानी होने के कारण से उसने विद्यालय में कई ट्रॉफी जीती, जिसके कारण से उसका नाम पूरे विद्यालय में छा गया। पर महेश के घर के लोग उसे मूर्ख ही समझते हैं। सच कहा है, घर की मुर्गी दाल बराबर। दूसरा वाक्य प्रयोग, जब से रामअवतार अपने घर में सब्जी उगाकर खाने लगा है तो उसके घर के लोग सब्जी को बहुत वेस्ट करने लगे, मगर जब शहर से कुछ सब्जी लाते हैं तो उसे भी बचा बचा कर खाते थे। तब रामअवतार को समझ में आ गया कि घर की मुर्गी दाल बराबर। तीसरा वाक्य प्रयोग, पैसे देकर लाई हुई चीज की सभी इज्जत करते हैं, पर अगर वही घर में ऐसे ही मिल जाती है तो कोई भी उसकी कदर नहीं करते। इसे कहते हैं घर की मुर्गी दाल बराबर। चौथा वाक्य प्रयोग, सरला का अचार तो पूरे गांव में प्रसिद्ध है, पर घर में उसका अचार किसी को अच्छा नहीं लगता। इसे कहते हैं घर की मुर्गी दाल बराबर। पांचवा वाक्य प्रयोग, बाहर से लाई गई पानी जैसी दाल सभी को अच्छी लगती है, पर घर में बनी असली दाल किसी को अच्छी नहीं लगती। इसे कहते हैं घर की मुर्गी दाल बराबर। छठा वाक्य प्रयोग, किशन जब होटल जाकर खाना खाकर आया तो उसने खाने की बहुत ज़्यादा तारीफ की, मगर घर में बने छोले भटूरों की सब्जी खाने पर भी उसे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। सच कहा है, घर की मुर्गी दाल बराबर। दोस्तों, इस तरह से घर की मुर्गी दाल बराबर मुहावरे का वाक्य प्रयोग किया जाता है। अगर आप इस मुहावरे के बारे में किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप विभिन्न तरह के मुहावरों के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले विभिन्न तरह के वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके और आप अनेक तरह के मुहावरों के बारे में ज्ञान हासिल कर सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।